नमस्कार, आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि जब हम कोई अपना टेलीविजन नया खरीद के लेके आते हैं तो उसमें हम बड़ी उम्मीदों के साथ लेके आते हैं कि भाई उसमें Dolby Vision दिया गया है, उसमें HDR 10 दिया गया है, उसमें जो है कि Dolby Audio सपोर्टेड है, डॉल्बी एटमॉस वगैरह जाने क्या क्या तामझाम लिखा रहता है और हम उसको लेके चले आते हैं। लेकिन वो पता कैसे चले कि हाँ ये सब चीजें जो लिखी हुई हैं ये सब चीजें हमको मिली है हमारे टेलीविजन में, वो पता कैसे चलेगा? तो उसको चेक करने के लिए जो चीजें करनी है वो मैं आप लोगों को अभी करके बताता हूं। अच्छा हाँ, अभी HDR क्या होता है, Dolby Vision क्या होता है, इनके ऊपर एक बहुत ही डिटेल्ड वीडियो मैंने बनाया हुआ है और वो इन टेक्नोलॉजीज के ऊपर है। तो उसमें ये नहीं है कि मैं उसको हर साल नया वीडियो बनाऊं। आज अगर 2023 है, कल 2024, 25, थ्योरी सेम ही रहने वाली है। वो वीडियो आप देखो, उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आपको सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे कि HDR क्या होता है, Dolby Vision क्या होता है, किस तरीके से ये टेक्नोलॉजीज काम करती हैं, सब कुछ आपको उसमें पता चल जाएगा। तो अब हम ये मान के चलते हैं कि जैसे हमारे पास कोई भी Streaming Apps वगैरह जो भी हमने यहाँ पर अपने टीवी में, स्मार्ट टीवी में हैं, उनको अभी हम चालू करके देखते हैं। तो जैसा कि अभी हमने यहाँ पे देखा कि Dolby Vision लिखा आ गया, तो कुछ टेलीविजन में ऐसा होता है कि Dolby Vision लिखा हुआ आता है, लेकिन बहुत सारे टेलीविजन इसमें इस तरीके से लिखा हुआ नहीं आता, तो हमें नहीं पता चलता है कि Dolby Vision कंटेंट है या नहीं है। तो उसके लिए हम करें क्या? तो भैया उसके लिए हमको अपने टेलीविजन पे जहां पर तीन ऐसे बटन दिए गए हैं ना, ये इसमें जाना है। जाने के बाद ये मेन्यू खुल के आएगा। तो मेन्यू में मैं सबसे नीचे जो फ्रंट मेन्यू है उसी में जो सबसे नीचे अगर हम देखें हेल्प लिखा हुआ है, तो भाई यहां से हेल्प क्या मिलेगी वो सब तो छोड़िए, चलते हैं हमको जो हमें देखना है वो। यहां देखिए लिखा हुआ सिग्नल इंफॉर्मेशन, इसको हमको दबा देना है। अब जैसे ही हमने सिग्नल इंफॉर्मेशन दबाई, यहां हमको सब पता चल गया कि हमारा ये 4K में है जो कंटेंट पीछे प्ले हो रहा है, ऑडियो फॉर्मेट EAC3 यानी कि ये Dolby Audio है, और फिर यहां पर हमको देखने को मिल जाती कलर डेप्थ, यानी कि 10 बिट कलर डेप्थ है। तो डेफिनेटली क्योंकि ये हमारा Dolby Vision हमने देख ही लिया था, तो Dolby Vision 10 बिट को सपोर्ट करता है, तो 10 बिट यहाँ पे दिया गया है। कलर फॉर्मेट कौन सा है वो यहाँ हमें पता चल जाता है, HDR है या नहीं है। हाँ ये HDR कंटेंट है, तभी मैं यहाँ खुद देख भी पा रहा हूँ कि ब्राइटनेस कॉन्टेस्ट कम ज्यादा हो रही है ऑटोमेटिकली, तो उससे वैसे ही क्लियर हो जाता है कि HDR है। फिर यहाँ पर बाकी की सारी इंफॉर्मेशन जो भी कोडेक कौन सा है, HEVC, फिर कलर के बारे में भी दिया हुआ है कि BT709, ये सब बहुत टेक्निकल चीजें हैं, लेकिन अगर आप लोगों को चाहिए डिटेल में मैं बताऊं कि HEVC क्या होता है, ये BT709 क्यों है, HDR तो चलो मैंने वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ है, तो बाकी की जैसे कलर के बारे में ये सब चीजों के बारे में जानकारी चाहिए वो भी मैं सब कुछ बता सकता हूं, अलग से एक डिटेल वीडियो बना भी दूंगा। और वैसे ही अगर मान लीजिए कि ये फ्रंट पैनल हमारे टीवी का जो इस वक्त ऑन है, यहां पर अगर हमें चेक करना हो कि ये जो सब यहां पर इस वक्त आ रहा है इसका क्या इंफॉर्मेशन है, तो वो हमको देखने के लिए अगर हम देखना भी चाहें तो वो हम नहीं देख सकते, क्योंकि वो हमको एडवांस सेटिंग में जाने के बाद अगर हम वापस से इस तरीके से जाएंगे सिग्नल इंफॉर्मेशन, तो हमको यहां पर कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि यहां पर कोई भी सिग्नल इस टेलीविजन को नहीं मिल रहा है, वो सिग्नल की इंफॉर्मेशन देता है एंड्रॉइड हमारा कि क्या सिग्नल मिल रहा है। जैसे मान लीजिए कि यहाँ पर हम यूट्यूब वगैरह या कुछ भी जो भी हमको चाहिए, प्राइम वीडियो या जो भी हमारे पास टेलीविजन में सब्सक्रिप्शन लिया हुआ है और या जो भी फ्री है यूट्यूब वगैरह कुछ भी हम देखेंगे तो उस पर हमको जो भी सिग्नल होगा वो इंफॉर्मेशन वहां देखने को मिल जाएगी। वहां से हमें कंफर्म भी हो जाएगा कि आ, हमारा टेलीविजन क्या क्या चीजें सपोर्ट करता है। अच्छा हाँ, और एक चीज आपको कंफर्मेशन मिल सकती है, जैसे कि मान लीजिए हम लोग Streaming Apps के सब्सक्रिप्शन वगैरह लेते हैं ना, बड़े बड़े बहुत सारे पैसे देते हैं महीना, भैया के सात सात सौ आठ सौ रुपए देता हूं मैं इस स्ट्रीमिंग एप्लीकेशन का, तो उतना महंगा अगर हम दे रहे हैं तो क्या हमको वो कंटेंट देखने को मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, तो वो सारा का सारा आपको सेम इसी तरह से इंफॉर्मेशन हम देख के मिल जाएगा। जैसे कि अभी मैंने चेक किया अपनी स्ट्रीमिंग ऐप पे, तो मैं जो उसका पे कर रहा हूँ वो मुझे मिल रहा है, तो उसमें 4K भी मिल रहा है और Dolby Audio भी मिल रहा है। तो इस तरह से हमको ये टेस्टिंग कर लेनी चाहिए टेलीविजन को तुरंत लाते ही अपने घर। ये नहीं मैं कह रहा कि कोई भी ब्रांड ऐसा है कि जो आपको गलत टेलीविजन दे देगा और आपसे पैसे पूरे ले लेगा, जो लिखा है वो होगा, लेकिन वो चेक कर लें कि भाई कई बार होता है हार्डवेयर फॉल्ट होता है, हम ले तो लेते हैं, साल भर बाद हमें रियलाइज होता है कि यार अभी तो हमने होम थिएटर सिस्टम लगाया, हमको तो यार डॉल्बी डिजिटल ऑडियो मिल ही नहीं रहा, तो फिर पता चला कि वो तो वारंटी से निकल गया टेलीविजन और क्या कहते हैं अब तो जो है कि इसका पैसा देकर के उसे ठीक कराना पड़ेगा। तो ये आप जब भी कोई टेलीविजन आप लेके आए हो या आपका पुराना भी हो तो भी आप चेक कर लो कि क्या आपको सब कुछ मिल रहा है जिसके पैसे आपने दिए हैं। और फटाफट कमेंट सेक्शन में वापस टेलीविजन पे देख के आने के बाद मुझे ये कमेंट करके बताओ कि क्या आप लोगों को जो मैंने बताया उससे कुछ हेल्प मिली है। अगर मिली है तो आगे बता देना, जिससे कि मैं और वीडियोस बना सकूं, जिससे कि आप लोगों को मदद मिल सके। और यदि आप लोगों को ये वीडियो मेरा पसंद आ गया हो तो नीचे जो लगा है ना लाइक का बटन, उसको जरूर दबा देना, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो वो भी सब्सक्राइब कर लेना। फिलहाल मैं आप लोग से आज्ञा लेता हूं, आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।